So hello everyone, welcome to Engineers Career Point platform. So जो आज का मेरा ये वीडियो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो एस्पिरेंट्स हैं अपनी स्टेट या सेंट्रल गवर्नमेंट के जूनियर इंजीनियर और असिस्टेंट इंजीनियर की जॉब से रिलेटेड। देखिए, होता क्या है कि जब हम डिप्लोमा पास आउट करते हैं या बीटेक पास आउट करते हैं तो उस टाइम पे we are not prepared for the competitive exams. जब आप कॉलेज में होते हैं, डिप्लोमा कंप्लीट किया या बीटेक कंप्लीट किया, तो उस टाइम पे जो आपने सब्जेक्ट्स को पढ़ा है वो कॉलेज की रिक्वायरमेंट के हिसाब से पढ़ा है, यूनिवर्सिटी की रिक्वायरमेंट के हिसाब से पढ़ा है। जहां पे रिक्वायरमेंट होती है कि आपको क्वेश्चंस हैं, एक आपको उसके आंसर लिखने हैं और आपको लिखना है कि मान लो सपोज आपको दस नंबर का क्वेश्चन है तो आपने कुछ पेजेस फिल किए, अगर सपोज आपने कुछ उस टू the point भी नहीं लिखा या एग्जैक्ट आंसर भी नहीं लिखा तब भी आपको कुछ मार्क मिल जाते हैं। लेकिन कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में क्या होता है, लाइक जहाँ पे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन से रिलेटेड होते हैं exam, except some of the exams like Haryana में जो मेंस का एग्जाम है ए ई का, या हिमाचल का जो ए ई का एग्जाम है वो सब्जेक्टिव होता है, लेकिन अगेन उसमें भी कॉम्पिटिटिव वाला अप्रोच होता है। अब कॉम्पिटिटिव अप्रोच में क्या होता है कि we have to find the right answer, we have to find the right answer और उसको टिक करना है। अब इस केस में क्या होगा कि या तो आपके पास राइट आंसर टिक करोगे या रॉन्ग आंसर टिक करेंगे। लेकिन जो क्वेश्चंस वहां पे आते हैं वो वो अच्छे क्वेश्चंस होते हैं, वो कंसेप्चुअल क्वेश्चंस होते हैं, कंसेप्चुअल क्वेश्चंस होते हैं जिससे आपका एक टेक्निकल नॉलेज भी चेक होता है और आपका आपका प्रिपरेशन लेवल भी उसमें चेक होता है। और उसके बाद स्पेशली असिस्टेंट इंजीनियर की जॉब्स के लिए उसमें बाद में आपको इंटरव्यूज होता है। हरियाणा में, हिमाचल, पंजाब, जम्मू कश्मीर, हर जगह पे जाएंगे जहां पे भी आप असिस्टेंट इंजीनियर की जॉब्स के लिए उसमें आपका इंटरव्यूज होता है। अब हमें करना क्या है कि जब आप पास आउट हो गए डिप्लोमा के या बीटेक के, तो उसके बाद हमें चीज़ों को कॉम्पिटिटिव पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ना होता है। अब मेरा ये जो वीडियो है ये एक अनाउंसमेंट है इन एग्जाम्स की प्रिपरेशन के मॉड्यूल से रिलेटेड, ऑनलाइन एंड ऑफलाइन दोनों इसमें अवेलेबल हैं। अब इसमें क्या है कि we are based in Chandigarh. अब यहाँ पे ऑनलाइन किस तरीके से, ऑफलाइन ठीक है आप यहाँ पे चंडीगढ़ में आएंगे, इंस्टीट्यूट में आएंगे तो आप लोगों को वहां पे पढ़ाई होगा। ऑनलाइन में क्या होगा कि जो बैचेस हम लोग यहाँ पे ऑफलाइन में रन करते हैं उसी को ही हम लाइव करते हैं ऑनलाइन में। You see this camera, this is a digital camera, digital camera and digital board is there, something like that. इससे बड़ा बोर्ड है जो क्लासरूम में हमने लगाया हुआ है। अब उसमें क्या है कि जब टीचर टीच कर रहा है तो वो पूरा अच्छे तरीके से रिकॉर्डिंग हो रहा है एच डी क्वालिटी के साथ। लेकिन नॉर्मली क्या होता है कि जब लाइव क्लासेस आप करते हो, ऑनलाइन क्लासेस जब आप करते हो तो राइटिंग पैड के ऊपर स्क्रीन होता है, टीचर आपको दिखता नहीं है, इंटरफेस नहीं उतना बेनिफिट हो पाता। लेकिन क्योंकि ये फाउंडेशन बैच है, अब इस फाउंडेशन बैच में क्या कुछ कवर हो जाएगा, इस फाउंडेशन बैच में आपके वो सारे एग्जाम्स कवर हो जाएंगे जहां पे आपको एक क्वेश्चन के पीछे एक नंबर या लेस देन वन मार्क का आपको जो है वो क्वेश्चन है। इसमें आपके सारे स्टेट के J E examination, S S C J E exam, R R B J E exam, जो पब्लिक सेक्टर अपना टेस्ट लेते हैं जैसे S J V N L, Satluj Jal Vidyut Nigam limited, I S R O, B H E L, H A L, H R R L, B D L, ये सारे एग्जाम जो विदाउट gate होते हैं, क्योंकि उनका जो प्रिपरेशन का लेवल है वो इस कैटेगरी में आता है। वन क्वेश्चन के पीछे एक एक क्वेश्चन के पीछे एक मार्क या less than one mark, right.
Sorry not one mark, one minute. एक क्वेश्चन के पीछे वन मिनट या लेस देन वन मिनट का टाइम होता है। वो सारी कैटेगरी ऑफ जो क्वेश्चन पेपर सब्जेक्ट्स हैं या जो जॉब्स हैं वो इस फाउंडेशन बैच में कवर हो जाता है। और इसके लिए हम लोग आज अनाउंसमेंट है कि thirtieth of September से हम लोग न्यू बैचेस स्टार्ट कर रहे हैं for electrical as well as for the civil branches. तो इसको आप लोग जो है ज्वाइन कर सकते हैं। आप लोग डायरेक्टली चंडीगढ़ आके अपना, अभी जैसे आज I think twenty fourth है, ये कल शायद वीडियो डालेगा ट्वेंटी फिफ्थ को, आपके पास चार पाँच दिन का टाइम है। इन the mean time अगर आप दूर से बिलोंग करते हैं तो आप यहाँ पे आके अपना रहने का कर लीजिए और अपना मंडे से thirty September को मंडे है तो मंडे से आप अपना जो है वो रेगुलर क्लासेस यहाँ पे स्टार्ट कर सकते हैं। और ये तकरीबन नौ दस महीने का साइकिल होता है। This is cycle of nine to ten months. नौ से दस महीने के साइकिल के अंदर आपका टेक्निकल सारा और नॉन टेक्निकल सारा, टेक्निकल में सारे इंजीनियरिंग के सब्जेक्ट्स, नॉन टेक्निकल में quantitative aptitude, reasoning, English, general studies. Now some चीजें जो स्टेट में आती हैं, जैसे हिंदी हिमाचल जी के हिमाचल में आएगा, पंजाबी पंजाब जी के पंजाब के एग्जाम में आएगा, हरियाणा टोटली टेक्निकल कर दिया है, Jammu and Kashmir is totally technical exam, उसमें नॉन टेक्निकल का रिक्वायरमेंट नहीं होता है। लेकिन S S C J E के एग्जाम्स के अंदर नॉन टेक्निकल का रिक्वायरमेंट होता है, R R B J E में नॉन टेक्निकल एग्जाम होता है। तो इस दस महीने के <coughs> इस टेन दस महीने के साइकिल के अंदर अंदर आपका टेक्निकल सारा हो गया, नॉन टेक्निकल सारा हो गया। इसके बाद आप कोई मर्जी एग्जाम दीजिए, जो मैंने आपको फ्रेम किया है, एक क्वेश्चन के पीछे एक मिनट या लेस देन वन मिनट का टाइम, तो सारे कैटेगरी ऑफ एग्जाम्स आपके कवर हो जाते हैं इसके अंदर, except GATE and engineering services, क्योंकि उसकी रिक्वायरमेंट थोड़ी सी डिफरेंट होता है और टोटली न्यूमेरिकल बेस्ड होता है। ये state JE के एग्जामिनेशन जो होते हैं इसमें sixty to seventy percent theoretical होती है चीजें, बाकी न्यूमेरिकल पार्ट होता है। तो आप लोग डिप्लोमा होल्डर हैं, आप बीटेक होल्डर हैं, आपको साल दो साल चार साल जितना भी पास आउट हुए हैं, क्योंकि स्टेट में जॉब्स के लिए जो एज लिमिट है वो थर्टी फोर थर्टी फाइव के आसपास होता है जनरल कैटेगरी के लिए। तो आप लोग अपना प्रिपेयर कर सकते हैं, क्योंकि अब इलेक्शन के कारण इस साल वैकेंसीज नहीं आ पाया, लेकिन नेक्स्ट ईयर ऑनवर्ड जो है आपको बहुत अच्छी वैकेंसीज मिलेगा किसी भी स्टेट में। पर्टिकुलरली अगर मैं बात करूं हिमाचल, पंजाब और आपका जम्मू एंड कश्मीर और हरियाणा में भी अब कुछ वैकेंसीज अभी पी डब्ल्यू डी और अदर से रिलेटेड आएगा। लेकिन आप लोगों को अपने आप को पहले से ही प्रिपेयर करके रखना पड़ता है। ऐसा नहीं होता कि जब जॉब आएगा, जब नोटिफिकेशन आएगा तब मैं उसका प्रिपरेशन करूं। आप लोगों को अपने आप को पहले से ही प्रिपरेशन करके रखना पड़ता है। ये एडवांटेजेस होगा आपको दस महीने का सारा साइकिल लगाने के बाद। और ये जो टेन मंथ का साइकिल है इसके बाद आप कंटिन्यू कर सकते हो till your selection. Yes, YourPedia E C P is the only platform जो ये फैसिलिटी आपको प्रोवाइड करता है कि जिसमें आप लोग अपने आप को हमारे साथ till exam, till your selection आप हमारे साथ जुड़े रह सकते हैं, अपना प्रिपरेशन कंटिन्यू कर सकते हैं। स्टिल कोई query है, कोई डाउट है इस चीज से रिलेटेड, आप मेरे को कॉल कर सकते हैं या डायरेक्टली आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में गूगल फॉर्म है तो एग्जीक्यूटिव आपको कॉल कर सकते हैं, आपको कॉल कर लेंगे। अदरवाइज आप directly sector thirty four visit करिए और अपना प्रिपरेशन जो है वो मंडे से स्टार्ट कर दीजिए। Thank you and all the best to all of you.